कम टू माई चैनल फ्रेंड जैसा कि पिछली वीडियो में इस ब्लॉज की हमने कटिंग बताई थी स्टेप बाइश्टेप उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रेप्शन में मिल जाएगा तो यह है आगे का पल्ला यानि के फ्रॉंट का तो इसी में दोनों पल्ला है यह है बै सबसे पहले हमने आगे कपकल ला लिया है इसी में हम सबसे पहले मार्किंग को मैं लिया वहाँ इस तरीके से लेते हुएए श्रीछ करना है तो यहां पर हमने एक प्लेट्स डाल लिया सेम इसी तरहिके से और भी डालेंगे अब इधर का यह टेकिन लेंगे मार्किंग को पकड़ना है और हापापिंच लेते हुए हमें स्टिचिंग कर देना है यानि कि सिलाई लगा देना है फिर यह लेंगे इस तरहिके से और मार्किंग को हापापिंच दोने साइट से और सिलाई लगाएंगे यहां और उसके बाद अब यह वाला टेकिन लेंगे यहां से यह तो यहां पर हमने सारे टेकिन को ले लिया है यह देखिए इस टाइप से यह टेकिन लग गई है अब हमें इसमें बेल्ट को जॉइंट करना है तो जो बेल्ट हमने कट किया हुआ था. उसी बैल्ट को में इसके उपर डालकर इसको जौइंट करूंगी. तो ये देखिए ये वाले बैल्ट को अपजोड़ेंगे. तो ये नि बन गई है. चार टेक्स होती है. तो ये चारों टेक्स लग गई है. ये देखिए अब हमें क्या करना है ये वाले बेल्ट को जॉइंड करना है तो वो मैं जॉइंड करती हूँ इधर से इस टाइप से यहां से लेंगे लाश्ट से और हाफा पिंच पकरते से सिलाई लगा देंगे इस तरीके से तो हाफा पिंच लेते हुए हमने स्टिचिंग कर लिया है अब इसको हम इस टाइप से पलट लेंगे जो इक्स्ट्रा होगा उसको कट कर देंगे तो यहां से हम इसको मिला देंगे तो इक्स्ट्रे वाले को हमने कट कर लिया अब इसके उपर सिलाई लगाएंगे, एक या दो सिलाई अब लगा सकते हैं, तो मैं एक सिलाई इस तरीके से लगाऊंगे, एक सिलाई और बिल्कुल इसके किनारे से लगा देते हैं, दो सिलाई से ये बिल्कुल अच्छे से बैठ जाएगी, तो यह एदो सिलाई हमने लगा लिया ये अच्छ से ब्लकुल बैठ गई है ये देखिए इसी तरीगे से हम दूसरी पल्ले को भी एड़ी करींगे देकंगे बहुत अच्छ से यह बैठ गई अब हम लगाएँगे काज पट्टी और रूच पट्टी तो मैं दोनों पला फ्रन्ट रैड़ी कर ली फ्रन्ट काया हूँ यह तो यह हमने हूँक की पट्टी लिया है जो की थोड़ी पतली यह इसको बिल्कुल सीधा रखेंगे और सिलाई लगाएंगे सीधा रखते हुए बिल्कुल अच्छे तरीके से इसको कट कर लेंगे और इसके ऊपर एक सिलाई लगा देंगे इस टाइप से यह सिलाई लग चुकी है अब क्या करना है यहां से हाफापीच पकरते हुए फोल्ड करेंगे यहां पर हमने लगा लिया यह अंदर के तरफ जाएगा हेम होगा यहां पर अब हमें क्या करना है दूसरा पल्ला में हमें लगाना है हूँक ब्लॉब वाली पट्टी तो वह मैं लगाती हुँ यहां पर हमने दूसरा वाला पल्ला ले लिया और इसको हम इस टाइब से डालेंगे यहां और इस टाइब से यहां और शलाईगे हाफा पिंच पकड़ के हमें स्टिचिंग कर देनी है तो बहुत कर देते हैं कि अब कि यह पीच पकड़ कर लिया अब इसको क्या करने हैं इस टाइप से पलट कर इसके उपर एक सिलाई मैं इसके उपर लगा देती हैं लगा दिए हैं यह देखिए इक्स्ट्रा जो होगा उसको हम कट कर लेंगे तो यहां से इक्स्ट्रे वाले को कट कर दिए यह देखिए बिल्कुल पर्फेक्ट तरीके से लग गई है जो कि इसमें हूप पट्टी लगेगी अब हम क्या करते हैं बैक पला रेडी करेंगे तो इस टाइप से यह लग गए हूप की पट्टी एक प्ती यहां से याँ आप पिंप कर देंगे यहा रेडी को बिल्कीके बगाए हुम्य दालते हुग किसे में वह देखिए इस टाइप से यहां हापापिंच पकड़के एस्टिचिंग कर देंगे फिर इधर साइड उसी टाइप से सिलाई लगाएंगे और हापापिंच पकड़के स्टिचिंग कर देंगे तो यह हम टेकिन लगा लिए हैं अब इसको क्या करेंगे इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे हेमिंग के लिए आगे पीछे दोनों का कि यह कर देते हैं हमने हाप पिंज पकड़के सिलाई लगा दिया है यह अप कने फोल्ड करेंगे जो कि भी यह में इस तरीके से अबुपर इतना इसीचिंग में जाएगी तो तो इसको हम बैठा लेते हैं हेम के लिए बहुत एजी है ये फूल स्लिप्स का भी ब्लॉश सिलना अब चलिए इसकी शॉल्डर जॉइंड करते हैं तो आगे के उपर पल्ला को रखेंगे और shoulder joint करेंगे तो ये देखिए इस तरीके से हमें आगे वाले पल्ले में भी इस तरीके से मोड़कर सिलाई लगा देना है तो वो लगा लेते हैं तो वो देखिए कैसे लगाएंगे बिल्कुल हाफ इंची लेना है ये इसी टाइप से पुरे को मोड़ेंगे तो यहाँ पर हमने हाफ इंच पकड़के stitching कर लिया है ये देखिए अब इधर से जो एक्ष्ट्रा है उसको हम कट करेंगे ये जो धागा निकला हुआ है तो इसको हमने निकले हुए धागे को कट कर कर लेंगे आगे वाले पल्ले को डाल रहे हैं ये देखिए और दोनों सोल्डर करेंगे तो इस टाइप से हमने इसको इसको उपर डाल देनी है और सोल्डर को मिला कर सिलाई लगा देनी है तो यहाँ पर इस तरीके से मिलाएंगे और हाफ आप इंच पकड़के सिलाई लग हो गई है अब हम दूसरे साइट के करेंगे तो सेम उसी तरीके से इसके उपर डाल देंगे तो वो डाल देते हैं और हाप-ाप इंच लेते हुए इसको भी इसलाई कर लेंगे उसके बाद पाइटिंग लगाएंगे यह तो यह भी सोल्डर जॉइंट हो गई अब करते हैं फिटिंग तो फिटिंग अपना साइज देख लिजेगा एक बार चेक कर लिजेगा और उसी साइज से फिटिंग कर लिजेगा तो यहां पर हमने इसको रख लिया अब कर लेते हैं इसकी यहां से फिटिंग यहां से हम ले ले रहे हैं दोनों साइट से लेना है उसी तरीके से और केंग लागा लिया है अब उसके बाद अब हम क्या करेंगे दोदर सिलाई हमने लगा लिया है अब लगाएंगे बाजू और नेक लगाते हैं चलिए नेक पर हमें पाइपिन डालनी है तो वह डालेंगे तो मैं वह दिखाती हूं कैसे डालते हैं पाइपिन लगाएंगे तो वह पाइपिन हमने यह और इंज कलर की कट किया हुआ है तो इस ब्लॉज की कटिंग आपको नीचे लिंक डिस्क्रेप्शन में मिल जाएगे आप वहां से कटिंग कर लीजेगा तो अब इसको हम इस तरीके से उड़े पट्टी को डवल करेंगे ड तो यह देखिए बिलकुल किनारे से हमें इसी तरीके से सिलाइ लगाते जाना हैं बहुत इजी है ये पाइपिन लगाने मैथव यास तो पूरा हाफा पंज पकड़ते हुए इसी तरीकर से लगाएंगे वस्ते से satisfine को पाप्टी को लगाना है evaluated को इसाड़े साथ हाफा पंज पकड़ते हुए फेड्ज जांहाँ पे इसी टाइप से लगाएंगे कर देंगे यह देखिए तो इस तरीके से हमने लगा लिया इस पर अब इसको पाइपिन बनाएंगे तो देखिए इसको हमें इस टाइप से लेना है यह और बिल्कुल बारीक निकालते हुए एक किनारे से सिलाई लगा देना है यह देखिए बिना धागे का बिल्कुल बारीक सी पाइपिन लगा इसी तरीके से बिल्कुल इसी टाइप से बैठ आते हुए तो यह हम पलट कर लगाएंगे यह देखिए इस तरीके से पूरे में लगा देंगे इसी टाइप से बैठ आते जाना है सिलाई को लगाते हुए यह देखिए यह को दाइपिन लगा दे यह दर बहु Inde को कर देते हैं जैंप दिखाते हैं मेरा कैसा लगा को दिखाते हैं कितना पैपिन गशाव इसको प्लेट कर सीधा कर लिया है यह देखिए यह बैक का पाइपीन है कितना पैरल लग गया बहुत खुबसुरत लग रहा है अब चलिए इसकी फूल बाजु तो बाजु में भी हमें पाइपीन डालनी है तो यह वाली फ़ब्रिक हमने ले लिए है अब इसको पाइपीन ड लगाएंगे कैसे वह देखिए इस टाइप से लेना है इसको करना है डावल डावल करते हुए हाफापीज पे सिलाही लगा देना है अब पाइपीन को ज्वाइन कर लेंगे बिल्कुल अच्छी तरीके से यहां इक्स्ट्रा को कट करेंगे अब क्या करेंगे इसको हम इस टाइप से पलट लेंगे पलटने के बाद यहां बिल्कुल किनारा से एक सिलाही लगाएंगे जो की पाइपीन कमारी अच्छी तरीके से बन जाए और एक एक सिलाही लगा देंगे पाइपीन बिल्कुल पर्फेक्ट तरीके से लगना चाहिए इस टाइप से पाइपिन को कुष्टिस करना है यह इसकी पाइपिन लग गई अब इसको क्या करना है डावल करना है इस टाइप से और फिटिंग कर लेना है तो फिटिंग अपना साइज साइज देख लिजेगा आपका साइज कितना है उतना पर फिटिंग केजिए इसके ऊपर चला देनी है थोड़ा साइज से हमें ज्यादा लेनी है तो हम यहां से फिटिंग वाला सिलाई लगा लिए अब इसको पलट कर सीधा कर लेंगे अब इसको आर्म होल में अटेच करत आप वह करते हैं मुहां तो यहां पे पहले जनकी आप के लिए लगा देते हैं तो वह लगाती हूँ थो फंप पकरते हुए सिलाई को लगाना है बिल्कुल परफेक्ट तरीके से यह देखिए यह सबसे मैनेज टेप है पुरे बिल्कुल गोलाई में इसको हम अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे यह आगे की तरफ या पीछे की तरफ आप कर सकते हैं कट कर लेंगे यह देखिए पुरे गोलाई में यह वाजू की से पुड़े गोलाई में इसको करते पार closest और बिखाते हैं तो यह देखिए वाला बाजू लग गया है यह देखिए अब सेम इसी तरीके से दूसरे बाजू को लगाएंगे देखिए यह बिल्कुल ऐम हूं में प्रफेक्ट आया है तो दूसरे बाजू को सेम ऐसे लगाते हैं दूसरा बाजू भी लगा लिया है अब चलिए पुरे ब्लॉज को मैं सो करके दिखाती हूं तो दोनों बाजू हमने बिल्कुल उसी तरीके से क्वाटर बाजू लगा लिया है साइज के रिकॉर्डिंग आप परक सकते हैं आप कितना साइज की पहनते हैं तो चलिए पुरे ब्लॉज को सो करके दिखाती हूं तो इस तरीके से आप क्वाटर बाजू की ब्लॉज इजली घड में बना सकते हो फ्रेंस इसका कटिंग का वीडियो आपको नीचे लिंक डिस्क्रेप्शन में मिलेगा वहा पिसकी कटिंग स्टीचिंग आपको पसंद आई होगी पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक किजिएगा चैनल पर फॉस्ट टाइम है तो बिना सब्सक्राइब की वें नहीं जाईएगा तो मैं इधर से भी दिखा देती हूं यह इस तरीके से इसका फाइनल ल प्लीज इस वीडियो को लाइक किजिएगा चैनल पर फॉस्ट टाइम आई है तो बीना सब्सक्राइब के वें नहीं जाईएगा कुछ पूछना है तो नीचे कॉमेंट सेक्ट्ट में कॉमेंट किजिएगा तो फिड मिलती हूं नाइक्ष्ट वीडियो में नाइक्ष्ट जब तक के लिए बाई बाई ओल